जय तिरुपति बालाजी। दोस्तों, तिरुपति बालाजी के दर्शन बहुत ही कम समय में हो रहे थे, लेकिन वीकेंड आने के कारण तिरुमाला में भीड़ काफ़ी संख्या में बढ़ी है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको तिरुमाला की वर्तमान स्थिति के बारे में बताने वाला हूँ। तिरुपति बालाजी के दर्शन में अभी कितना समय लग रहा है, तिरुमाला में भीड़ कैसी हो रही है, तिरुमाला का मौसम कैसा है, और दोस्तों तिरुपति बालाजी के लड्डू प्रसाद के बारे में जो खबरें आई थी, उस खबर के बाद एक और अफवाह फैलाई जा रही है कि तिरुमाला में जो लड्डू प्रसाद मिलता है उसमें तंबाकू मिला हुआ है। तो दोस्तों इसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं, तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ कमेंट में तिरुपति बालाजी का नाम ज़रूर लिखें। तो बढ़ते हैं आगे और सबसे पहले बात करते हैं तिरुमाला के वर्तमान स्थिति की। दोस्तों वीकेंड से पहले जो भी लोग तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जा रहे थे तो उन्हें दर्शन करने में बहुत ही कम समय लग रहा था। चाहे स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट हो या फिर सर्वदर्शन टोकन या देवी दर्शन टिकट या फिर फ्री दर्शन लाइन से होकर जो भी लोग जा रहे थे उन्हें भी अन्य दिनों की अपेक्षा बेहद ही कम समय लग रहा था। तिरुपति के काउंटर से जो भी लोग सर्वदर्शन टोकन लेकर जा रहे थे उनके दर्शन तो लगभग दो से चार घंटे में हो जा रहे थे। फ्री दर्शन लाइन से होकर जाने वालों को लगभग छः से आठ घंटे तक का समय लग रहा था। लेकिन अभी वीकेंड आ गया है और वीकेंड आने के कारण तिरुमाला में भीड़ बहुत ही ज़्यादा हो रही है। तिरुपति के काउंटर से जो सर्वदर्शन टोकन मिलता है उसकी बुकिंग बहुत ही जल्द हो गई। जब सारे टिकट बुक हो गए तो काउंटर को क्लोज़ कर दिया गया। इसके बाद जो भी लोग काउंटर पर सर्वदर्शन टिकट लेने के लिए जा रहे थे तो उन्हें टिकट नहीं मिल रहा था, जिसके कारण उन्हें फ्री दर्शन लाइन से होकर तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जाना पड़ रहा है। दोस्तों अलीपिरी और श्रीवारी मेट्टू में भी भीड़ बढ़ी है। बहुत सारे तीर्थयात्री ऐसे हैं जो कि पैदल यात्रा करके तिरुमाला पहुंचना चाहते हैं। उनमें से अधिकांश लोगों के पास स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट की ऑनलाइन बुकिंग नहीं है, यहाँ तक कि उन्हें सर्वदर्शन टोकन भी नहीं मिल पाया है। और दोस्तों देवी दर्शन टिकट सिर्फ श्रीवारी मेट्टू वाले रास्ते में ही मिलता है। तो ऐसे में जो भी लोग अलीपिरी से होकर यात्रा करना चाहते हैं, अगर उनके पास सर्वदर्शन टिकट नहीं है तो आपको अलीपिरी वाले रास्ते में देवी दर्शन टिकट नहीं मिलेगा। और अगर आप देवी दर्शन टिकट लेकर जाना चाहते हैं तो आपको श्रीवारी मेट्टू होकर जाना पड़ेगा। यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि श्रीवारी मेट्टू होकर जो भी लोग यात्रा करते हैं और देवी दर्शन टिकट लेना चाहते हैं तो आपको जितनी जल्द हो सके श्रीवारी मेट्टू तक पहुंचना होगा। श्रीवारी मेट्टू वाला रास्ता सुबह के छः बजे से लेकर शाम के छः बजे तक खुला रहता है। लेकिन दोस्तों श्रीवारी मेट्टू में टिकट काउंटर जब सुबह छः बजे ओपन होता है तो लोगों की भीड़ बहुत ही ज़्यादा होती है उस समय। श्रीवारी मेट्टू वाले रास्ते में पाँच हज़ार देवी दर्शन टिकट प्रतिदिन जारी किए जाते हैं और जिस दिन भीड़ ज़्यादा होती है तो ये टिकट बहुत ही जल्दी बुक हो जाते हैं, क्योंकि एक तो श्रीवारी मेट्टू वाला रास्ता अलीपिरी की अपेक्षा छोटा होने के कारण इस रास्ते से ज़्यादातर लोग यात्रा करना चाहते हैं और दूसरी बात है कि इसी रास्ते में देवी दर्शन टिकट भी दिया जाता है। हालांकि देवी दर्शन टिकट और सर्वदर्शन टोकन में कोई अंतर नहीं है, आप किसी भी एक टिकट को लेकर तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जा सकते हैं। लेकिन ये रास्ता छोटा भी है और इससे यात्रा करने में समय भी कम लगता है, चूँकि टिकट भी मिल जाता है, तो इसी रास्ते को लोग ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप अलीपिरी से होकर यात्रा करना चाहते हैं तो आप कोशिश करें कि तिरुपति के काउंटर से प्रदर्शन टोकन ले लें। इससे आपको काफ़ी सुविधा मिल जाएगी, क्योंकि पैदल यात्रा करके जब आप तिरुमाला पहुंचेंगे तो आपको काफ़ी थकावट भी हो जाएगी। ऐसे में अगर आपके पास दर्शन टिकट होगा तो आपको ज़्यादा लंबा लाइन में लगना नहीं पड़ेगा और दर्शन करने में भी कम समय लगेगा। दोस्तों, अभी वीकेंड आ गया है और तिरुमाला में भीड़ बढ़ी है। जो भी लोग स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट से दर्शन के लिए जा रहे हैं तो उन्हें दर्शन करने में लगभग दो से तीन घंटे तक का समय लगने लगा है। सर्वदर्शन टोकन या फिर देवदर्शन टिकट को लेकर जो भी लोग तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जा रहे हैं तो उन्हें दर्शन करने में लगभग चार से छः घंटे तक का समय लग सकता है। और दोस्तों, फ्री दर्शन वाली जो लाइन है यानी धर्म दर्शन लाइन, यानी कि जो भी लोग बिना टिकट के दर्शन के लिए जा रहे हैं तो उन्हें फ्री दर्शन वाली लाइन से लगभग आठ से दस घंटे या इससे ज़्यादा का भी समय लग सकता है। हालांकि दोस्तों, ये डिपेंड करता है कि आप किस समय जा रहे हैं और जिस समय आप जा रहे हैं उस समय भीड़ कैसी है, क्योंकि सुबह के समय थोड़ी कम भीड़ होती है और इसके बाद जैसे जैसे भीड़ बढ़ती जाती है तो दर्शन करने में भी ज़्यादा समय लगने लगता है। दोस्तों, अलीपिरी के बारे में जिन्होंने भी क्वेरी किया है कि अलीपिरी वाला रास्ता लगभग नौ किलोमीटर का है और इस रास्ते से जाने में आपको लगभग पाँच से छः घंटे तक का समय लग सकता है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आप कितनी तेज़ी से चलते हैं। अगर आप तेज़ चलने में सक्षम हैं तो आपको थोड़ा कम समय लगेगा। अगर आप नॉर्मल स्पीड में चलते हैं तो लगभग चार से पाँच घंटे तक का समय लग सकता है। क्योंकि दोस्तों, आप चाहे अलीपिरी से जाइए या फिर श्रीवारी मेट्टू होकर, दोनों ही रास्तों में सीढ़ियों से होकर जाना पड़ता है और इन दोनों ही रास्तों में सीढ़ियाँ इतनी खड़ी है कि आप कुछ ही सीढ़ियाँ चढ़ेंगे तो आपको थकावट महसूस होने लगेगी। ऐसे में दोस्तों, आपको चाहिए कि आराम करते हुए चलें, जिससे कि आपको थकावट भी कम हो और आप बिना किसी परेशानी के तिरुमाला पहुंच जाएं। दोस्तों, बात करें तिरुमाला के मौसम की, तिरुमाला का मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है। बीच-बीच में बारिश होती रहती है, जिसके कारण गर्मी का एहसास अब कम हो गया है। दोस्तों, वीकेंड होने के कारण भीड़ बढ़ी है, लेकिन वीकेंड के पहले अभी भीड़ बहुत ही कम थी और उम्मीद है कि वीकेंड के बाद यानी सोमवार से भीड़ घटेगी। और अगर आपका प्लान इसी समय तिरुमाला आने का है तो ये बिल्कुल परफेक्ट समय है, बशर्ते कि वीकेंड ना हो। दोस्तों, आपने कुछ समय पहले सुना होगा कि तिरुमाला के लड्डू में मिलावट हुई है और ऐसी खबरें आने के बाद जब जांच की गई तो ये बिल्कुल सही पाया गया। इसके बाद मंदिर का शुद्धिकरण किया गया, जहां पर लड्डू बनाया जाता है उस किचन का भी शुद्धिकरण किया गया, सैनिटाइजेशन किया गया। लेकिन दोस्तों, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मौके का फ़ायदा उठाना चाहते हैं। कुछ लोगों के द्वारा अफवाह फैलाई जाने लगी कि तिरुमाला में जो लड्डू प्रसाद मिलता है उसमें तंबाकू मिला हुआ है। दोस्तों, ऐसी खबरें आने के बाद जांच की गई तो ऐसा कुछ भी पाया नहीं गया है। तो ये एक अफवाह फैलाने की कोशिश की जा रही है और तिरुमाला को बदनाम करने की कोशिश हो रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि तिरुमाला में तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए हर धर्म के लोग आते हैं, क्योंकि भगवान किसी एक के नहीं हैं, भगवान तो हर किसी के हैं। ऐसे में जो भी लोग दुष्ट प्रवृत्ति के या फिर राक्षसी प्रवृत्ति के हैं, ऐसी विशाल मान्यता वाले जगह को बदनाम करने का हर संभव प्रयास कर रहे हैं। ये प्रयास आज से नहीं बल्कि सदियों से चली आ रही है। आपने अगर पौराणिक कथाओं को सुना या देखा होगा, आपने देखा होगा कि उसमें राक्षसी प्रवृत्ति के जो भी लोग होते हैं, धर्मात्माओं को परेशान करने का हर संभव प्रयास करते हैं, लेकिन अंततः जीत धर्म की होती है, सत्य की होती है। दोस्तों, इसी प्रकार आज के समय में भी हो रहा है। तो ऐसे में सबको सचेत रहने की आवश्यकता है। अगर कोई भी भ्रम, अफवाह या फिर गलत न्यूज़ फैलाई जा रही है तो उसमें कितनी सच्चाई है, इस बात को जांच कर लें, इसके बाद ही किसी पर दोषारोपण करें। दोस्तों, मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस हमें ऐसे मिल रहे हैं जिसमें कि लोगों ने अपना दुख को बताया है कि उन्हें ऐसी न्यूज़ से कितनी आहत हुई है। ये बात भी सही है, जब कोई गलत न्यूज़ फैलता है तो बहुत ही तेज़ी से फैलता है, क्योंकि सच्चाई कुछ और होती है। इसलिए दोस्तों, मेरा आपसे निवेदन है, अगर आपके पास ऐसी कोई गलत न्यूज़ आती है, पहले आप उसकी प्रामाणिकता को जाँच लें, उसके बाद ही कोई कमेंट करें। बाकी दोस्तों, तिरुमाला से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस वीडियो को औरों में भी शेयर करें ताकि ये जानकारी सभी तक पहुंच पाए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय बालाजी, जय गोविंदा।